Hello traders, welcome back to channel. तो जैसे कि आप जानते हैं, इस चैनल पर हम आपको XNGUSD के इंटरडे टारगेट्स देते हैं और नेचुरल गैस फ्यूचर्स के भी इंटरडे टारगेट्स देते हैं। और आज के लिए अगर बात करते हैं तो देखिए यहाँ से मार्केट ने सेल साइड का ट्रेड एक्टिवेट किया, फर्स्ट टारगेट हिट किया और मैंने कहा था यहाँ के बाद मार्केट जो है इस ट्रेंड लाइन से सपोर्ट ले सकती है, लेकिन मार्केट ने यहीं से सपोर्ट लिया और उसके बाद मार्केट ने अपसाइड का यहाँ पे देखिए वापस से डिसिसिव एरिया में आ गई है। इसके बाद मार्केट ने बाई साइड का ट्रेड इस कैंडल पे एक्टिवेट किया और यहाँ से मार्केट में फर्स्ट टारगेट हिट किया। ठीक है, तो मार्केट अभी देखिए अब ये जो आप तीन कैंडल्स देख रहे हैं एग्जैक्टली हमारी जो ट्रेंड लाइन है जो हमने कल डिस्कस करी थी और कल ड्रॉ भी करी थी, इससे बहुत स्ट्रांगली मार्केट जो है सपोर्ट लेती हुई नजर आ रही है। तो इसको ब्रेक करना थोड़ा सा मुश्किल होता जा रहा है एनजी के लिए, और अगर इसको ब्रेक कर दिया तो मार्केट स्ट्रॉन्ग सेल साइड के मूव्स हमें दे सकती है। तो अगर हम कल के लिए अपने डिसिसिव लेवल्स को मार्क करते हैं तो हमारा एक जो लेवल रहेगा, इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा, वो रहेगा 2.580 का लेवल। दूसरा लेवल हमारे ट्रेंड लाइन, और आप कह सकते हैं कि 2.562 ये हमारा डिसिसिव लेवल रहेगा सेल साइड के लिए। दो हमारे पास लेवल्स आ गए हैं। अगर मार्केट सेल साइड पे ट्रेंड लाइन भी तोड़ देती है और 2.562 को भी तोड़ देती है तो हमें सेल साइड का ट्रेड देखने को मिलेगा 2.522, 2.502, 2.488, 469 और 455। ये हमारे सेल साइड के ट्रेड्स रहेंगे। लेकिन सेल साइड पे ज़्यादा देर आप सस्टेन मत कीजिएगा, रुकेगा मत, क्योंकि ये ट्रेंड लाइन वापस से मार्केट को ऊपर की तरफ खींच सकती है। ठीक है, अब हम बात करते हैं बाई साइड के लिए। अगर मार्केट ने बाई साइड का ट्रेड एक्टिवेट किया 2.580 से ऊपर क्लोजिंग देकर, तो 2.597 फर्स्ट, 2.628, 2.649 पर स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस हमें देखने को मिलेगा, और अगर ये ब्रेक कर दिया तो 2.677 का हमें ट्रेड देखने को मिल सकता है। तो ये लेवल्स आप मार्क कर लीजिए। साथ ही हम बात करते हैं नेचुरल गैस फ्यूचर्स की, और कल देखिए नेचुरल गैस के स्टोरेज का भी डाटा आने वाला है। तो स्टोरेज का डाटा जो है वो हमें बहुत बढ़िया ट्रेड देता है नेचुरल गैस में। अगर आप ट्रेड लेना चाहते हैं तो कल शाम को 8 बजे के अराउंड डाटा आएगा और उस टाइम पे आपको बढ़िया मूवमेंट देखने को मिल सकता है, तो आप तैयार रहेगा। अदरवाइज यहाँ से देखिए मार्केट ने किस तरह से मूवमेंट दिया है। हमारा जो ट्रेंड लाइन है इससे मार्केट ने सपोर्ट लिया। मार्केट ये एरिया हमारा नो ट्रेडिंग एरिया था। आप नोटिस कीजिए यहाँ पे हमने मार्क किया हुआ है नो ट्रेडिंग एरिया था, और आप देख सकते हैं मार्केट यहाँ पर आई भी है लेकिन यहीं से वापस ऊपर की तरफ चली गई है। और यहाँ से मार्केट ने बाई साइड का ट्रेड एक्टिवेट करते ही मार्केट ने अपना फर्स्ट टारगेट हिट किया। इसके ऊपर मार्केट सस्टेन ही नहीं कर पाई, यहाँ पे ऊपर गई ही नहीं है मार्केट। ग्रीन कैंडल की कोई क्लोजिंग हमें देखने को नहीं मिली है। तो देखिए ये तो वैसे इस कैंडल पे हमारा जो ट्रेड है वो एक्टिवेट हो गया था। रीज़न उसका ये है क्योंकि हमने ये नो ट्रेडिंग एरिया कंसिडर किया हुआ था और हमने कहा था 194 पर मार्केट सपोर्ट ले सकती है और ये ट्रेंड लाइन भी हमें सपोर्ट दे सकती है। तो सेम चीज़ हुआ, मार्केट नीचे की तरफ आई है, यहाँ पे वीक कैंडल बनाई, उसके बाद इसी लेवल से सपोर्ट लिया, स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल के बाद हमें स्ट्रॉन्ग बुलिश मूव यहाँ पर हमें देखने को मिला है।
तो ये हमारे एक बहुत बढ़िया ट्रेड था बाई साइड का। सेल साइड के लिए देखिए हमने कहा था कि ज़्यादा देर सस्टेन मत कीजिएगा, मार्केट स्ट्रांगली नीचे की तरफ गिरी ज़रूर है, लेकिन इसी के साथ मार्केट ने फर्स्ट और सेकंड टारगेट यहाँ पर हिट किया है। ऑल्दो मार्केट से भी नीचे की तरफ आई है, लेकिन आप देख सकते हो थोड़ा सा पॉजिटिव भी मार्केट बनती हुई नजर आ रही है। तो ज़्यादा देर सेल साइड पे सस्टेन ना करना ही बेटर है, क्योंकि यहाँ पे देखिए मार्केट सपोर्ट ले रही थी, काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट ले रही थी, मार्केट ने आज इसको ब्रेक भी किया है, लेकिन अभी फिर से हमारे पास एक सपोर्ट इस ट्रेंड लाइन का बन सकता है। तो अभी हमें क्या करना है, हमें सबसे पहले डिसिसिव लेवल्स मार्क करने हैं। उसके लिए सबसे पहले ये जो लेवल है हमने मार्क किया, इसको थोड़ा सा ड्रा करके ऊपर की तरफ शिफ्ट करेंगे। ऊपर की तरफ शिफ्ट हमने इसलिए किया क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा वैलिड लग रहा है ये लेवल, और यहाँ से भी देखिए क्लियर रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है, तो इसलिए हमने इसको ऊपर की तरफ शिफ्ट किया है। अब यही हमारा बाई साइड के लिए डिसिसिव लेवल कहलाएगा। सेल साइड की अगर हम बात करें तो हमारा डिसिसिव लेवल रहेगा 192.2 का लेवल। अगर सेल साइड का ट्रेड एक्टिवेट होता है तो 190.8 फर्स्ट टारगेट, और उसके बाद ये ट्रेंड लाइन जो हमने कल की वीडियो में डिस्कस करके मार्क करी थी, यहाँ से आप देख सकते हैं, यहाँ से क्लियर आपको नहीं लगेगी ट्रेंड लाइन, लेकिन अगर आप डे के चार्ट पे नोटिस करेंगे तो डे के चार्ट पे आपको यहाँ पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट यहाँ पे देखिए देख सकते हैं आप, ऊपर की तरफ मार्केट कॉन्टिन्यूसली बढ़ रही है, तो यहाँ पे आप एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे तो आपको पता चलेगा यहाँ पे मार्केट सपोर्ट ले रही है। ठीक है, अब हम आवरली चार्ट पे वापस से चलते हैं और अपने ट्रेड्स को मार्क करते हैं, लेवल्स को मार्क करते हैं यहाँ पर। तो बाई साइड के अगर ट्रेड्स एक्टिवेट होते हैं और मार्केट बाई साइड का ट्रेड एक्टिवेट करके अपर साइड के अपर साइड को बुलिश कैंडल की क्लोजिंग देती है, तो बहुत क्विकली आपको 194 तक का ट्रेड देखने को मिल सकता है। लेकिन यहाँ पर एंट्री एग्जिट करना थोड़ा सा डिफिकल्ट रह सकता है। अगर यहाँ पे आप एंट्री नहीं ले सकते हैं तो आप इस एरिया को अवॉइड कर दीजिए, यहाँ पे आप एंट्री लीजिए ही मत, ट्रेड मत लीजिए। 194 के ऊपर अगर क्लोजिंग आती है तो 196.1, 198.6 और 199.6 ये हमारे बाई साइड के टारगेट्स रह सकते हैं। तो इनको आप मार्क कर लीजिए और साथ ही हमारे डाटा एनालिसिस की वीडियो को देखना बिल्कुल भी मत भूलेगा। मल्टीपल ट्रेड्स आपको देखने को मिलने वाले हैं कल, साथ में नेचुरल गैस का जो डाटा है, स्टोरेज का डाटा है, वो भी कल हमें देखने को मिलेगा। तो नेचुरल गैस में भी बढ़िया ट्रेड आपको देखने को मिल सकता है। सो आई होप आपको ये वीडियो देख पसंद आई है। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक बटन पर क्लिक कीजिएगा, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मैक्सिमम प्रॉफिट्स अर्न कीजिए। Okay investors, bye everybody, take care and keep on earning profits. Good night.